सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करता हूँ आपके अपने परिवार रोजगार विदंकित पर आशा करता हूँ कि आप सभी बहतरीन जबर्जा सिंदबाद और एकदम तूफानी होगे तो कैसे हो आप सभी गुड़ाफटर नून गुड़ाफटर नून सभी प्यारे बच्चों को खाल पर इंकर श्रिवासता बहुत एप ये साथी घ्युर जड़ा नहा मूहित सभी प्यारे साथी तरफ से बहुत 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 गुड़ाफटरनून देन मुलिकेशन नहीं नहीं क्या बिल्कुल तो ऐसा हो रहा है तो मैं एक बार जरूर बोलूँगा और इसका सॉलूशन किया जाएगा जल्दी से तो एक बार सभी प्यारे साथ ही जुड़ेंगे किलास के साथ कैसे हैं आप सभी बताएंगे एक बार अपने बारे में तो सभी अच्छे हैं एक दम के लियर आती है मौद्रिक नीती से कैसे महगाई कंट्रॉल होती है देश के अंदर पैसे को और बियाई किस तरीके से नियंत्रित करता है यह सारी चीजह मैंने आपको बताई हैं ठीक ना तो आगे बात करें प्यारे बच्छे तो आज जो डिसकस करने वाला हूं मैं आपको थोड़ कि मैं कैसे बांट सकते हैं तो थोड़ा सा एक चीज़ आपको थोड़ी सी समझनी है अगर मैं बात करूं बच्चे classification of banks क्लासिफिकेशन औफ बैंक्स बैंकों का कुछ क्लासिफिकेशन मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से अलग-अलग केटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं देखो यह थोड़ा सा कॉम्पलीकेटिड है लेकिन आपको जितनी चीज़े मैं बता रहा हूं न यह बैंकि तो बताओं उसे आप थोड़ा सा समझने का प्रियास करेंगे मेरे साथ ठीक है न तो वैंकों का विभाजन किस तरीके से करने हैं हैं हैंड सम लग रहे हैं आज विड़ा हम तो रोजी हैंड सम लगते हैं उसमें दिक्कत ही क्या है हैं बताओ चलो आगे आ जाओ तो देखो देश में अगर मैं बात करूँ प्यारे बचे अगर मैं बात करूँ यहां आप से तो हम देश के बैंकों को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं दो कैटेगरी इन दो कैटेगरी से भी अलग होते हैं वो भी डिसकस करूँगा एक होते हैं बचे अनुसूचित बैंक ज Jobs been कौरी जो लिस्ट मनती है बच्शे आपकी वह होती है प्यारे बच्षे के ऐर अनुसूचित बैंक कर नहीं बन बन बैंक नॉन स्टूल बैंक तो दो केटेगरी में हमने डिवाइड किया है पहले ध्यान से समझता है अगर मैं बात करूं प्यारे बच्छे अनुसूचित बैंक यानि कि जिन्हें स्टूल बैंक कहा जाता है दूसरे हैं गैर गैस लिग गया है बिटा ऐसा मैं ठीक कर दो नहीं बिटा हो जाता है कि बार जल्दी जल्दी में तो गैर अनुसूचित बैंक नॉन स्टूल बैंक अब आपसे पहले तो एक्जाम में यही कुश्चन पूछ लेता है कि किन बैंकों को अनुसूचित बैंक कहा जाता है और किन बैंकों को गैर अनुसूचित बैंक कहा जाता है non-cedule bank कहा जाता है तो प्यारे बच्चे अनुसूचित bank यानि कि schedule bank उन बैंकों को कहा जाता है जिनका registration त्रीक है न भई जिनका registration मेरे प्यारे प्यारे बच्चो RBI Act 1934 की schedule किसके अंतरगत है बच्चे schedule 2 के अंतरगत दूसरी अनुसूची के अंदर जो registered है उन बैंकों को बोलते हैं तो ऐसे banks dual bank है जिनका registration जिनका registration जिनका registration RBI Act Reserve Bank of India Act 1934 1934 2nd schedule या अनुसूची बोल दो एक ही बात है अनुसूची में है ठीक है न भई तो जिनका registration हुआ रखा है यानि कि जिनका registration जो registered कराए हुए हैं अपने आपको बिटा RBI Act 1934 2nd schedule तो ये question पूछा जाता है अब बिटा दूसरे प्रकार के कौन से हैं गैर अनुसूचित बैंक कौन से होते हैं तो ध्यान से समझो गैर अनुसूचित बैंक नौन schedule बैंक उन्हें कहते हैं जो बैंक जो बैंक RBI Act RBI के कानून 1934 1934 की 2nd section 2nd schedule में registered नहीं है registered नहीं है यानि कि जिनों ने आपको registered नहीं करवाया हुआ RBI के इंडर में इस act के अधिनियम ठीक है न भई अब देखो बास समझो ये जो अनुसूचित बैंक होते हैं ये बैंक वच्चे RBI की बातों को मानना इनके लिए जरूरी है क्यों जरूरी है क्योंकि ये RBI के कानून के अंतर गताते हैं ये बिटा RBI के नियम पियमों को नहीं मानते हैं RBI की बातें नहीं सुनते हैं तो इन पर RBI का कोई control नहीं होता है RBI की यहाँ नहीं चलती है ये RBI की सभी बातों को follow करते हैं ये CRR, SLR मेंटेन करते हैं ये नहीं करते हैं बात समझ मार रही है ये कोई किसी राज्य की स्टेट गवर्मेंट जैसे की आपका अभी एक बैंक खुला था बच्चे कुछ दिन पहले केरला कॉपरेटिव बैंक केरला स्टेट के अंदर केरल सरकार द्वारा आगे से नहीं आता है तो आप कहना मैं एक बार बोलूँगा जरूर की भाई ऐसा क्यों हो रहा है तो नोटिविकेशन क्यों नहीं गया है इसके बारे मैं बिल्कुल पता की जाएगी आप सभी बिल्कुल परिशान मत होईएगा मैं आज ही बोल दूँगा बचे ठीक है न तो मैंने आपको दो तरीप एक सिड्यूल बैंक एक नॉन सिड्यूल बैंक सिड्यूल बैंक वो बैंक जो आर्बियाई के कहने को मानते हैं नॉन सिड्यूल बैंक बचे गेर बिटा के केटेगरी. इनकी भी एक कटेगरी है. अब किया केटेगरी है? यहीं समझना है थोड़ा सा. ये पहलब होते हैं. एक होते हैं बच्छे कॉमर्शियल बैंक कॉमर्शियल बैंक अब समझ में आ जाएगी कि बैंक कितने तरीके के अलों होते हैं का दिमाग कंफ्यूची आ जाएगा मैं तो आपको लिमिटेडी बताऊंगा जो आपके एक्जाम के लिए जरूरी है ठीक है न भई शलो तो बेटा बात ध्यान से समझो तो मैं कहा रहा हूँ आपसे एक होते हैं व्यापारिक बैंक जिन्हें कॉमर्शियल बैंक कहते हैं और एक होते हैं बच्चे सहकारी बैंक कि सहकारी बैंक कि सहकारी बैंक इन्हें को ओपरेटिव बैंक कहा जाता है को ओपरेटिव बैंक तो एक तो हो गए आपके बच्चे को ओपरेटिव बैंक और एक हो गए प्यारे बच्चे आपके कॉमरिशियल बैंक तो कॉमरिशियल और को ओपरेटिव दो पार्ट में आप अपने सुड्यूल बैंकों को डिवाइड कर सकते हूं मुख्य मुख्य अगर मैं बात करूँ बच्छे आपसे एक ओने बोईस नहीं आ रही है बिटा सभी को बोईस आ रही है लेकिन तुम्हें बोईस नहीं आ रही है इसका मतलब क्या है एक बार दुबारा चेक कर लेते हैं अगर ऐसी कोई बात है तो भाई वोईस की वेवस्था सेगे न भाई बिटा नाबाड क्या है वो भी बताऊंगा थोड़ा सांती करोगे नहीं करोगे चीजों को समझो पहले तो मैंने आपको बता है सुड्यूल बेंक वो बेंक हैं जो RBI Act 1934 की सेकंड सुड्यूल के अंदर दूसरी अनसूची के अंदर रिस्टर्ड है ये मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं एक होते हैं व्यापारिक बेंक और एक होते हैं कोपरेटिव बेंक अब देखो व्यापारिक में और सहकारी बेंक में क्या डिफरेंस होता है देखो अगर मैं बात करूँ प्यारे बचे यहां आप से व्यापारिक बैंक जो होते हैं यह कस्टूमर डीलिंग या पबलिक डीलिंग करते हैं पबलिक पबलिक डीलिंग जो पबलिक डीलिंग करते हूँ ठीक है न भई पबलिक डीलिंग करते हूँ वो आपके क्या है प्यारे बच्छे तो वो आपके हुजाते हैं यानि कि आपके बच्छे व्यापारिक बैंक पबलिक डीलिंग से मतलब है लोगों का पैसा जमा करना आ वो सभी बैंक जो होते हैं आपके बच्चे वो commercial बैंक होते हैं जैसे कि PNB हो गया SBI, ICICI Bank, HDFC Bank, Access Bank ये सभी क्या करते हैं यानि कि बच्चे public dealing जनता के खाते होते हैं बैंकों में तो ये सभी व्यापारिक बैंक होते हैं वानिजिक बैंक होते हैं commercial बैंक होते हैं ये बात कमाना profit बिना profit की बात नहीं करेंगे प्यारे बच्चे तो ये बात ध्यान रखना है यानि कि ये profit के लिए काम करते हैं लाब कमाने के लिए इनकी भी अलग-अलग category होती हैं अगर मैं बात करूं बच्चे व्यापारिक बैंक भी अलग-अलग category के होते हैं commercial बैंक यहां समझ मारी है पबलिक सेक्टर बैंक यानि कि जो सरकार के हैं बच्चपन सई सरकारी हैं तो यह जो पैदाई सरकारी हुए थे पास समझ मारा है यानि कि यह जैसे SBI को State Bank of India को रखा जाता है इसके अंतरगत SBI को SBI एक BMB भारतिय महिला बैंक BMB लेकिन अब BMB नहीं रहा है खतम हो हो गया है तो State Bank of India और आपका BMB भारती महिला बैंक यह कैसे हैं बच्चे जो जड़ सा ही सरकारी माने जाते हैं कि यह सुर्वास सरकारी बैंक है बात के लिए हैं आगे बात करूं ब्यारे बच्चे एक होते हैं आपके इसी के अंदर यानि कि commercial bank के अंदर एक आते हैं बच् बोलते हैं रास्टिय क्रत bank रास्टिय क्रत bank यानि कि ऐसे bank जो पहले कभी private वह करते थे लेकिन वो private से बाद में सरकार ने अपने बना लिये हैं जो private से public हुए हैं public का मतलब सरकारी हुए हैं ठीक है ना जो private थे पहले बाद में public sector के bank बने हैं बच्चे जैसे कि आपका पहले एक प्राइवेट बैंक हुआ करता था बाद में सरकारी बन गया पी एन भी ठीक है न तो यह रास्टियकरण दो बार हुआ है एक बार चौधे बैंकों का और एक बार छे बैंकों का मैं आपको बता दूँगा कैसे-कैसे हुआ है तो बिटा जो आपके पबलिक सेक्टर बैंक होते हैं ने बोलते हैं सार्वजनिक शेत्र के कते ही एक दम मैंने आपको बीस बार बता दिया होगा पबलिक सेक्टर का मतलब लेकिन समझते ही नहीं हो सार्वजनिक शेत्र के बैंक जने पबलिक सेक्टर बैंक कहा जाता है यानि कि सरकारी जो जड़साई सरकार के है सरकार ने बनाए है एक रास्टियकरत बेंक जो पहले प्राइवेट थे बाद में सरकारी बने इसमें होता गया है बच्चे इसमें 50% more than 50% पैसा किसका होता है सरकार का तो जिन बेंकों का रास्टियकरत किया जाता है उनमें सरकार का हिस्सा सरकार का शेर कितना होता है more than 50% पढ़ी लिया करो अगर जाद ही अर्थसास्त्री बनना है तो मैं इधर बैठ जाओंगा आपके पढ़ालो बिटा इधर मैं तो यह भी ओफर दे रहा हूं आपको तो आसीज खान नाम है जो भी खांसाब बेटा इसे पढ़ालो अगर नहीं पढ़ना है तो आपको वी छूट आया एसे जोड़ बढ़सती नहीं है कि आपके कोड़े बढ़साए जाएंगे यह नहीं पढ़ने है मत पढ़ो आप लेकिन बेटा चीजों को समझे जो मैं आपक करता है नेस्नलाइज बैंक जो प्राइवेट से सरकारी बनाए गए हैं एक होते हैं बच्छे प्राइवेट बैंक इसमें प्राइवेट निजी शित्र के बैंक प्राइवेट बैंक प्राइवेट बैंक, यानि कि बच्चे जन्हें निजी शेत्र के बैंक कहा जाता है, तो निजी शेत्र के बैंक यानि कि जो प्राइवेट है, निजी शेत्र के बैंक चीक है ना भई, प्राइवेट बैंकों के एक्जामपल एक दू देदू तुमें, HDFC HDFC commercial bank है लेकिन private sector का है Axis bank ICICI bank ICICI bank इतने ICICIC हो रही है बात के लिए है एक होते हैं बेटा foreigner bank foreigner ठीक है न भई foreigner bank यानि कि विदेशी bank जिनने कहा जाता है यानि कि ऐसे bank जिनका मुख्याले कहीं विदेश में है लेकिन वो अपने गरहकों को भारत में भी loan pawn देते हैं उनके branches भारत में भी है उन्हें विदेशी bank कहते हैं जैसे कि bank of America bank of America इसका example मैंने एक आपको दे दिया है बहुत सारे विदेशी bank भारत में काम करते हैं जिनने foreigner bank कहा जाता है यानि कि जिनका मुख्याल है भारत के बाहर हो जैसे New York में है इसका headquarter bank of America का लेकिन भारत में भी इसकी branches हैं तो भारत में भी ये अपनी सेवाएं देता है ठीक है न भाई? अरे भाई आप banking नहीं देनी लेकिन बेरे प्यारे बच्चे ये question आप से मैं MTS मैं पूछा गया बताओ ये पूछा गया है कि schedule bank कौन से होते हैं तो मैं MTS अगर banking का पढ़ाओंगा तो बेटा glass रिशोड़ दोगे मैं सिर्फ वो चीज़ आपको बता रहा हूँ कि बच्चे ये bank होते कितने प्रकार के बिसिक चीज़ ने समझो जो मैं आपको बता रहा हूँ कोई बड़ी बात ही नहीं उसमें banking नहीं पढ़नी आपको पता ही नहीं है कुछ वहां पूछ लिया कि इनमें से कौन सा bank सरकारी है कौन सा private है चार option दे दिया आपको तो वहां banking ढूड़ोगे कि banking पूस्टा है अब syllabus उड़ा के देखो आप एक बार मैं कोई पगला गया हूँ जो मैं तुम्हें बढ़ा रहा हूँ मैं बता रहा हूँ सिर्फ समझो इन चीज़ों को ये question बना है कि बच्चे आपके schedule bank कौन से होते हैं तो आपको पता होगा schedule bank के बारे में तबी तो बता होगे कुछ तो थोड़ी इसी चीज़ बता रहा हूँ ना समझो बात क्लियर है ना तो यहां थोड़ा ध्यान दोगे तो बिल्कुल समझ में आजाएगी मैंने आपको बता है classification of bank bank दो तरीके के हैं एक अनुसूचित bank है जिनने schedule bank कहते हैं एक गैर अनुसूचित बैंकों को local area bank भी बोला जाता है local area bank local area bank यानि कि कि किसी राज्य के सरकार के द्वारा ये चलाया जाते है state government द्वारा इनने चलाया जाता है RBI का control इन पर नहीं होता है तो इनके बारे में हमें बात भी नहीं करनी है हमने बात की अनुसूचित bankों की जिनने कहते हैं schedule bank schedule bank वो bank होते हैं जिनका registration ये question important है RBI Act 1934 की second schedule में हुआ है जिनका registration नहीं है RBI की second schedule में वो guarantee बैंक है अब अगर मैं बात करूँ यहां आपसे ये दो प्रकार के होते हैं एक व्यापारिक bank यानि कि बच्चे व्यापारिक bank वो होते हैं जो public dealing करते हैं हमारा पैसा अपने पास जमा कर लें हमें जरूरत पढ़ने पर loan दे दें इसमें कौन सी समझने वाली बात है और जो profit के लिए लाब कमाने के लिए काम करते हैं बात clear है तो यहां तक बात आपके समझ में आई होगी यहां मैंने आपको बताया कि जो आपके जो वानिजिक bank होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं जैसे कि एक सरकारी bank होते हैं public sector bank एक आपके बच्चे रास्टियकरत bank होते हैं nationalized bank जिने कहते हैं एक private sector के bank यानि कि जिन में private लोगों का पैसा ज़्यादा लगा हो 50% से ज़्यादा पैसा private लोगों का हो एक विदेसी bank होते हैं यानि कि foreigner bank जिने बूलते हैं जिनका विदेस में कहीं मुख्याल ले हो जैसे bank of America न्यू यॉर्क में मुख्याल ले है भारत में ब्रांच है और साथ के साथ regional rural bank जिसे RRB कहते हैं RRB भी आपका commercial bank को में आता है छेत्रिय ग्रामींड bank ठीक है ना भई ना है कि ये commercial bank होते हैं मैंने एक मोटा मोटा शमरी बताई आपको पता ही ना चले किसी चीज़ की तो फिर फायदा क्या है तो ये तो हो गए आपके बच्चे यानि कि बच्चे जिनने बोला जाता है आपके commercial bank एक होते हैं बच्चे आपके सहकारी bank जिनने cooperative bank कहते हैं तो बच्चे ये जो commercial bank हैं लाब के लिए काम करेंगे जबकि सहकारी bank जो होते हैं इनका method होता है no profit no loss no profit no loss यानि कि इनने ना तो लाब हो ना नुकसान हो ये चलते रहें बस इसलिए बनाए जाते हैं और basically जो सहकारी bank बनाए गए हैं cooperative bank ये ग्रामीन छेत्र के लिए बनाए गए हैं ग्रामीन छेत्र के विकास के लिए ग्रामीन रूरल एरियाज के development के लिए तो ग्रामीन छेत्र छोटे छोटे उद्ध्योगों के विकास के लिए ग्रामीन शित्र के विकास के लिए बनाए गए है, ठीक है न भई, ये बात आपको ध्यान रखनी है, इनके भी तीन तरीके होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं सहकारी बैंक भी हलका हलका सा समझोगे, एक होते हैं, स्टेट कॉर्परेटिब बैंक, राज्य सहकारी बैंक, ठीक आपके मतलब डिस्ट्रिक्ट कॉर्परेटिव बैंक, डिस्ट्रिक्ट कॉर्परेटिव बैंक, जिला सहकारी, आपके यहां जिले में भी होगा जिला सहकारी बैंक, अगर आपने देखा हो कोई, तो जिला सहकारी, जिला सहकारी बैंक होते हैं, और एक होते हैं, ग्रामील सहक विलेज कॉपरेटव ग इना विलेज कॉपरेटव को जर्मीन सहकारी या सिस्थानी छ estoy bank ग्रामीन सहकारी गात क्लियर हो रही है यह तक बिलकुल यहां तक समझे आ गई होगी पर समस्ष जितनी land об चलो भाई, तो यहां मैंने आपको क्या बताया, बैंक दो प्रकार के, एक सिड्यूल और एक नॉन सिड्यूल, सिड्यूल बैंक, वो बैंक, जो बच्चे RBI एक 1934 की सेकंड सिड्यूल में लिस्ट है, दो प्रकार के हैं, एक आपके कॉमर्शियल और एक आपके बच्चे दू करना होता है, यह थोड़ा सा समझना है, जितना मैंने आपको बताया है, तो यहां तक आपकी समझ में आ गई होगी, अब देखो, यहां तक आपको एक शीज और समझनी है, कि कुछ होते हैं, इस्पेशल बैंक, एक लिस्ट यहां पे अलग से बनाओगे, इस्पेशल बैंक जो किसी स्पेशल चेत्र के विकास के लिए बनाए गए हैं, ठीक है न, विसेज चेत्र के विकास के लिए, जिनकी स्थापना की जाती है, उन्हें बोलते हैं स्पेशल बैंक जैसे कि मैं एक्जामपल के तौर बे बात करूँ आपसे नाबार्ड, नाबार्ड, नाबार्ड की स्थापना जो हुई थी, वो बच्चे नैसनल बैंक फॉर अग्री कल्चर एंड रूरल डवलप्मेंट, क्रसी अवम ग्रामीन विकास के लिए, तो ये बच्चे केंदर सर स्थी, डवलप्मेंट, बैंक ऑफ इंडिया, सिडबी, कैसा है बच्चे आपका, ये सिडबी जो है प्यारे बच्चे, इस्पेशल बैंक है, किसी छोटे उद्ध्यों के विकास के लिए बना है, ठीक है ना भई, एक बैंक होता है बच्चे जिसे कहते हैं, एक्जिम बैंक तो इंपोर्ट, एक्सपोर्ट के लिए बना एक्जिम बैंक, इस्पेशल बैंक है, आपने कभी सुना हो बच्चे, एन एच बी, यानि कि नैसनल हाउसिंग बैंक, तो आवास के लिए जो पैसे देता है, आवास ये कंपनियों को जो रेगुलेट करता है, ये स्पेशल बै बैंक होते हैं, बात के लिए है, चलो, वोइस आ रही है, वोइस तो आएगी नहीं तो बिटा काम कैसे चलेगा, यहां तक बास समझ में रही है, यूनियन बैंक किसमें आएगा, रहे बिटा, यूनियन बैंक में अगर हमारे खाते हैं, तो फिर तो वो कॉमरिशल बैंक उन्हें आपके बच्छे नौन सुडूल बैंक कहते हैं, जिन पर RBI का कंट्रॉल नहीं होता, जिन पर RBI का कंट्रॉल होता है, वो होते हैं आपके एक सहकारी बैंक और एक होते हैं बच्छे कॉमर्शल बैंक, कॉमर्शल बैंक सरकारी हो सकता है, प्राइवेट हो सकता है, यह सारी चीज़ है, ठीक है न भई, तो यहां तक बास समझ में आ गई होगी, इसमें कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, आप देखो यहां बास समझनी है, मैं थोड़ी से कुछ special बैंकों को आपको बताना है, स्टार्ट करता हूँ, जैसे कि एक बच्चे आपके RRB अभी मै Regional Rural Bank, Regional Rural Bank, जैने बोलते हैं, च्छेत्रिये ग्रामीन बैंक, च्छेत्रिये ग्रामीन बैंक, और मैं आपको बता दूंबेटा, SSC अब हो नहीं रहें, पहली वाली का आसान प्रिशन बूचे गी, नया ही कुच्शन लेकर आती है, घुमा फिराक है, तो इसलिए चीज़ों को समझना पड़ेगा अगर मैं बात करूं बच्चे आपसे तो आर आर भी जो है आपका ये special bank नहीं है ये commercial bank कों का एक group है तो ये कैसे हैं commercial bank commercial मतलब वानिजिक बैंक जो यानि की बच्चे आर बिया द्वारा ही इनका लाइसेंस वगेरा जारी किया जाता है लेकिन इन्हें जो कंट्रॉल करता है आर आर बीज को कंट्रॉल कौन करता है कंट्रॉलर कौन है तो कंट्रॉल यानि की नियंत्रन किसके हाथ में होता है छित्रिय ग्रामीम्द बैनकों का इनका नियंतरन होता है नाभार्ड के पास नाभार्ड पास समझ महा रहे हैं नाभार्ड के पास होता है बात क्लियर तो बात क्लियर हो रही है मैंने आपको बताया कि RRB 86- reduces ग्रामीम्द बैंक की स्थापना इस थापना हुई थी प्यारे बच्चे छेत्रिये ग्रामीड बैंकों की कि दो अक्टूवर 1975 में दो अक्टूवर 1975 में इनको स्थापित किया गया अब अगर मैं बात करूं बच्चे आप से कि पहला जो आरार बी बैंक फस्ट आरारबी पहला चेत्रिय ग्रामीड बैंक पहला जो आरारबी बैंक खोला गया वो खोला गया था बच्चे आपके नाम है उसका प्रात्मा बैंक प्रात्मा बैंक और प्रात्मा बैंक बिटा कहां खुला था उत्रप्रदेश के मुरादाबाद में यूपी के मुराद कि अदर उपन साथा धियान rajega उत्रप्र देस के मुरादाबाद में अगर मैं बात करूं वर्तमान में कितने तो दिहान रखीएगा वर्तमान में बिटा प्रिजेंट टाइम में वर्तमान के अंदर प्रिजेंट टाइम में 43 आरार भी है 43 छित्रिय ग्रामीड बैंक कार्य कर रहे हैं इनकी संख्या पहले जादा थी फिर बाद में ने बंद भी कर दिया गया बहुत सारे बैंकों को चीक पढ़ाऊंगा उसकी फूल फ्रम बताऊंगा नावाड को भी पढ़ेंगे इसके बाद ही नावाड पढ़ेंगे तो नावाड के बारे में बात करेंगे बात क्लियर हो रही है तो इस्ठापना कब हुई 2 अक्तुवर 1975 में पहला आरार भी प्रात्मा बैंक यूपी के मुरा ही हैं ये बात भी पूछी गई है एक्जाम में आरार भी बैंकों की इस्ठापना जो हुई थी वो किस कमेटी की रिकमेंडेशन पर हुई थी किस समीती की सिफारिस पर हुई थी तो छेत्रिय ग्रामीड बैंकों की जो इस्ठापना हुई इस्ठापना वो बचे नर्शिमह समीती की नर्शिमहम समीती की रिकमेंडेशन पर हुई नर्शिमहम समीती की पच्चे रिकमेंडेशन पर इनकी स्थापना हुई थी इस्थापना करने की सलहा जो दी थी वो किस कमेटी न दी थी recommendation of नर्शिम हम committee तो ये सारी चीज़ें बहुत important है आपके लिए तेके न भई शरू भई बहुत अच्छे तो यहाँ बास समझ में आई होगी commercial bank है आरार भी आपके control आपका नाबाड के पास होता है इन्हें छेत्रिय ग्रामीन bank कहते हैं छेत्रिय ग्रामीन बैंकों की स्थापना ग्रामीन छेत्र में banking सुविधा देने के लिए की गई rural areas में तो ग्रामीन छेत्र में banking सुविधा देने के लिए इन्हें बनाया गया ग्रामीन छेत्र में banking सुविधा देने के लिए banking सुविधा देने के लिए ने बनाया गया देने के लिए इनकी स्थापना की गई बहुत important है हर एक point पुछा गया है कहीं न कहीं ये बात ध्यान लखनी है तो बात clear अब अगर मैं बात करूं बच्चे कोई RRB खुला जाना है Regional Rural Bank छेत्रिय ग्रामीर बैंक की ownership ownership किसके पास होती है इसका मालिक कौन होता है तो RRB का जो मालिक होता है पेरे बच्चे वो तीन लोग मिलके इसकी स्थापना करते हैं कोई भी RRB खुलेगा नया बैंक खुल रहा है मालो UP में खुल रहा है तो केंदर सरकार भी अपना पैसा देती है केंदर सरकार 50% हिस्सा देती है तो आपसे एक्जाम में कुशन पूछा जाता है कि छेत्रिय ग्रामीन बैंकों में केंदर सरकार का हिस्सा कितना होता है 50% स्टेट गौर्मेंट जिनने बोलते हैं बच्चे राज्य सरकार यानि कि UP में खुल रहा है तो UP की सरकार भी पैसा देगी कितना देगी बच्चे 15% तो 15% पैसा जो आता है यानि कि मानलो 100 रुपे लगके खुल रहा है तो 100 मैं से 50 रुपे आगे सेंटर गौर्मेंट की तरफ से 15% पैसे आगे स्टेट गौर्मेंट की तरफ से ठीक है न भई और बच्चे बाकी के पैसे कहा गए 35% पैसे तो एक होते हैं प्रायोजक बैंक एक होते हैं बच्चे प्रायोजक बैंक प्रायोजक बैंक प्रायोजक बैंक को कहा जाता है स्पॉंशर बैंक तो जो स्पॉंशर बैंक होते हैं आपके बचे वो भी पैसा देते हैं अब वो कितना पैसा देते हैं तो बाकी के बचे हुए पैसे जो देते हैं पैरे बचे वो प्रायूजक बैंक की देते हैं 35% पैसा प्रायूजक बैंक कौन से होते हैं जो रास्टी एकरत जिनका रास्टी एकरण हो चुका है तो रास्टी क्रत बैंकों को ही रास्टिय क्रत बैंक को ही बच्चे क्या कहा जाता है प्रायूज़क बैंक कहा जाता है और प्रायूज़क बैंक के एक्जामपल जैसे की SBI State Bank of India PNB Punjab National Bank जिनका रास्टिय करण हुआ है ठीक है न वो सभी आपके प्रायूज़क Benk हैं प्रायूजय क का मतलब इस पॉंश करते हैं बैंकों के लिए पैसा देते हैं किपने अब देख़ो कुछ्षिन कैसे बनेगा कुछ्षिन बनेगा छेत्री ग्रामिन बैंकों मैं प्रायूजक की हिस्सेदारी कौन कितनी हुती है 35% केंद्र सरकार कि हिस्सेदारी कितनी होती है 50% आपसे पूछेगा RRB को जो प्रायोजक बैंक regulate करते हैं वो कैसे बैंक होते हैं तो रास्टेकरत नेस्नलाइज बैंक ठीक है न भई बहुत बढ़िया नीचे करिये नीचे कर दिया विटा लो नीचे कर दिया ठीक है न तो मैंने आपको क्या बताया जो जो चीज़ें बताई हैं वो एक बार दुबारा से सुन लो मैंने कहा रीजनल रूरल बैंक बच्छे आपके कैसे बैंक है कॉमर्शियल बैंक है ठीक है न जिनने RBI भी देखता है और जिनका लाइसेंस RBI देता है लेकिन कंट्रॉल ना बाड करता है बात के लिए इन्हें छेत्रिय ग्रामीड बैंक कहा जाता है ग्रामीड शेत्र में बैंकिंग सुविधा उपलब्द कराने के लिए बनाए गए नर्शिमम कमेटी की सिफारिस पर इनकी स्थाफना 2 अक्टूवर 1975 में गांधी जी के बड़े पे हुई पहला बैंक प्रात्मा बैंक यूपी के मुरादावाद में खुला वर्तमान में 43 रीजनल रूल बैंक काम कर रहे हैं सिक्केम और गोवा में कोई भी RRB बैंक नहीं है ठीक है न भई कि अरे बेटा कुशन कराऊंगा मैं थोड़ी सांती करोगे नहीं करोगे मेरी बात समझे ठीक में कुछ खुरबाती कीडा कुछ गया है मैं समझा रहा हूं समझनी रहे हैं क्ष्म कराओ पहले पहले कोश्चन करा दूँ हर चेप्तर के बाद तो कुश्चन करांगरे जितना मैं कराता हूँ जाएद कोई और कराता भी नहीं होगा Swiss bank के बारे मैं जानना भाई साब को Swiss bank कैसा है अरे बेटा Switzerland के bank है Swiss bank Swiss bank कैसा है bank यह वो भी वो अपनी सूचना किसी को नहीं देते जानकारी नहीं देते हैं बस अपनी किसी को ठीक है ना थोड़ा सा बेटा समझा करो चीज़ों को जो एक होता है बेटा नाबार्ड आपका नाबार्ड नाबार्ड special bank है नाबार्ड नाबार्ड को कहा जाता है national bank for full form पूछेगा cdc national national bank for agriculture national bank for agriculture and rural development and rural development रास्टिये क्रसी एवम रास्टिये क्रसी एवम ग्रामींड विकास बैंक तो रास्ट ये क्रसी एवं ग्रामीड विकास बैंक कहा जाता है नाबाड को नाबाड की जो इस्थापना हुई थी बेटा वो क्यों की गई थी तो ये क्रसी एवं ग्रामीड विकास की सर्वोच संस्था है नाबाड जो है बच्छे करसी एवं ग्रामीड विकास की सरवोच संस्था लिएखो इन्हें कंट्रॉल करती है जो special bank होते हैं सीधे गोर्मेट द्वारा कंट्रॉल होते हैं तो नाबाड एक special bank है विसेस bank special bank है ये क्यों बनाया गया है ये बचे गाउं के विकास को और क्रशी को promote करने के लिए बनाया गया है अब ध्यान से समझो मान लो कोई योजना launch की सरकार ने ठीक है ना कोई भी मतलब योजना हो गई जैसे किसान मान धनी योजना हो गई वो किस से जुड़ी हुए है किसानों के मान सम्मान के लिए सरकार ने launch की है अब सरकार बिटा direct किसानों को तो नहीं ढूड़ेगी सरकार ने बना रखा है नाबाड करसी के विकास के लिए योजना किस के लिए आई है मतलब गाउं के विकास के लिए किसानों के विकास के लिए तो वो पैसा किसे देगी नाबाड को देदेगी नाबाड किस से कॉंटेक्ट करेंगे जिनमें आपके खाते हैं ठीक है न भई यानि कि आपके खाते कि इनमें कॉमर्शल बैंकों में तो यहीं कि सरकार ने पैसा दिया नाबाड को, किसान मांधनी उसना का, यह नाबाड किसे कॉंटेक्ट करेगा आपके जो कॉमर्शिल बैंक है, उन कॉमर्शिल बैंकों से, और फिर आपके खाते तक पैसे पहुचाए जाएंगे, पास समझ मा रहे हैं, तो यह चीज फूरी स किया गया था बच्छे, स्थापना वो 12 जुलाई 1982, 12 जुलाई 1982, 1982 में हुई, और एक कमेटी बनी थी, जिसका नाम है शिवरामन, शिवरामन कमेटी, सिवरामन समीती की रिकमेंडेशन पर हुई, सिवरामन समीती की सलाहा पर इसे इस्टैबलिस किया गया, उन the basis of सिवरामन committee नाबाड का headquarter कहा है प्यारे बच्चे तो नाबाड का जो headquarter है मुख्याले है वो मुंबई के अंदर है मुंबई के अंदर है नाबाड का मुख्याले एक special bank है जो क्रसी और ग्रामीड विकास की देखरेक करता है अगर मैं इसके अद्यक्ष की बात करूं तो वर्तमान मैं नाबाड के जो अद्यक्ष है प्यारे बच्चे उनका नाम है के वी के वी शाजी के वी शाजी वर्तमान मैं नाबाड के अद्यक्ष है बहुत important है बात clear मैंने भी तो नाबाड ही लिखा है भाई तो नाबाड की बात किलियर है वेरी हार्ड सर हां बिटा हार्ड तो है अब एक्जाम में अगर न्यू पूछे नाबाड की भुल फॉर्म क्या है तो नाबता पाओ नाबाड की स्थापना कभी नाबता पाओ 12 जुलाई 1982 आपसे पूछे क्रसी और ग्रामीड विकास की सबसे उची संस्था कौन सी है तो नाबता पाओ नाबाड है अगर पूछे बच्छे आपसे किस कमेंटी की रिकमेंडेशन पर नाबाड खुला गया तो आप नहीं बता प हमारी है तो बिटा ये तो अब इतना तो पता होना चीए अब मैं कैसे बताओं आपको मैं चीजों को समझा सकता हूं कि ये स्पेशल बैंक है 12 जुलाई 1982 में खुला था क्रसी के विकास और ग्रामीड विकास के लिए नाम से के लिए रहे कि ये खुला गया नाबाड की चलो स्क्रॉल डाउन बिल्कुल हो गया बच्चे ये रहा स्क्रॉल डाउन ने पूरा आप लिख लीजिया तक अच्छिए एक बार लास्ट में पांच मिंट रिवीजन करवा दूंगा सभी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगे निश्चिन परिशान मत हुआ करो जैसे नाबाड खोला गया बच्चे Special Bank किस के लिए यानि कि आपका बच्चे मामला करने के लिए ठीक किसका क्रशी और ग्रामीड विकास का है ऐसे यी बच्चे आपका सिडवी की स्थापना हुई सिडवी बहुत पूछा जाता है सिडवी आपसे सिडवी क्या है Small Industries Development Bank of India अब ये नाम तो याद रखने ही पढ़ेंगे बिटा बिना याद रखे तो काम से लेगा नहीं S for Small, I for Industries Development, Bank for India फिक है न भाई तो हिंदी में कहते हैं भारती है लगू उद्ध्योग विकास बैंक भारती है लगू उद्ध्योग विकास बैंक ये कब खुला था बिटा बैंक? ये खुला था आपका 1990 में तो इस्थापना कब हुई? इस्थापना हुई थी 2 अप्रेल 1990 में बहुत important है, headquarter कहां है, मुख्याले कहां है लखनव के अंदर है, तो बिटा अगर सरकार को किसी लगू उद्ध्योग का विकास करना है, छोटे उद्ध्योगों को लॉन देना है, जैसे आपने सुना होगा एक सरकार ने scheme launch की थी जिसमें अलग-अलग प्रकार के लॉन दिये जाएंगे गरीब लोगों के लिए छोटे उद्ध्योगों को खुलने के लिए जिसमें तरुन अलों था आपका कौन सी यूजना थी बताओ मुझे सर जी नीद आ रही है पुस्पिंदर यादा नीन तो मुझे भी आ रही है मैं भी थोड़े दिर पढ़ा लों तो मैं फिर लेट लगाएंगे कोई दिक्कत नहीं है फुल फॉर्म अंग्रेजी में पूछता है सर हां बेटा अंग्रेजी में पूछता है संस्कृत में कुछ नहीं पूछता है या तो हिंदी में लिखके देगा या अंग्रेजी में तो सो परसेंट जाधा तर मैं कहूं कि सो में से नभ्य परसेंट चांस है कि इंग्लिस में पूछेगा दस परसेंट है कि हिंदी में आप्शन मिले नहीं तो नाबाड का इंग्लिस में देगा नैशनल बैंक ये कौन के रहा है? 1989 होगा ठीक है बिटा ठीक है दो अप्रेल उनने सुन अब भही है लखनव में हेड़कॉर्टर है इसके अद्यक्ष है सिव सुब्रमन्यम रमन छीक है न भही इसके अद्यक्ष यो बने हैं सिडवी के नए अद्यक्ष ये पूछे जाते हैं एक्जाम में स सुब्रमन्यम रमन इसके अद्यक्ष हैं प्रेजेंट के किसके लिए काम करता है लगु उद्योगों को लॉन वॉन बाटने का काम तो भारत सरकार ने कोई स्कीम लॉंच की सीधे पैसे सिडवी को पकड़ा दिये सिडवी अब सिडवी देखेगा आगा है तो यह के ना ना बार्ड ना बार्ड ना बार्ड नेशनल बैंक फूर अग्री कल्चर एंड रूरल डवलप्मेंट ठीक है ना बार्ड नेशनल बैंक फूर अग्री कल्चर एंड रूरल डवलप्मेंट ना बार्ड बात के लिए चलो हैड़क्वाटर यह बिटा यह लिख रहा दे रहा एरा एरा हेड़क्वाटर लख नौ में लख नौ में हैं हेड़क्वाटर चलो भाई बहुत बढ़िया सर कहां से ला रहे हो बैंकों को बेटा ससी के कुश्चन से एक बार उठा के देखो पता चल जाया कहां से आ रहे हैं एक होता है बचे एन एच बी एन एच बी इसे कहते हैं प्यारे बच्चे यह भी स्पेशल बैंक कि नैस्टनल कि हाउसिंग कि नैस्टनल हाउशिंग बैंक इसे कहा जाता है बच्चे रास्टिय आवास बैंक रास्टिय आवास बैंक नैस्टनल हाउसिंग बैंक जिसकी इस्थापना हुई थी बच्चे आपके इस्थापना की गई थी 9 जुलाई 1988 में 9 जुलाई 1988 में नैस्टनल हाउसिंग बैंक अब बच्चे आवास से जुड़ा हुआ मामला जो भी होगा आवास तो जो बैंक आवास के लिए लौन बाटते हैं यानि कि बच्चे जो कंपनियां आवास यानि कि घर लेने के लिए लौन देती है उन कंपनियों को कंट्रॉल करता है NHB और साथ के साथ करताा है तो बच्चा द्यान रखना है इसका काम क्या होता है आवास के लिए सीड导स्था तो अगर आवास के लिए विप वाली बात है ना कोई कंपनी से विप ले रहे हो तो उसकी देख रेक पूरा ये ही करता है आवाश ये आवाश ये विद्ग कि आवाश्य वित्त की सीड संस्था है आवाश्य वित्त की सीड संस्था है बात के लिए है अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे यहां आपसे इसका हेड़क्वाटर है दिल्ली के इंदर मुख्याल है दिल्ली में है डैली में और इसके प्यारे बच्चे अध्यक्षियों ह इसके प्रिजेंट में अध्यक्ष है चीक है बात के लिए अब देखो यहां समझो मेरी बात पांच मिनट में चीज़ों को रिवाइज कराए देता हूं कल जो बाकी की चीज़ है अगली क्लास में कराके फिर इसके कुशन्स करा दूँगा मैंने आपको बताया कि हमारे देश में जो बैंक है उन्हें अलग-अलग केटेगरी में डिवाइड किया जाता है पहला नंबर आता है बच्छे एक तो है हमारा सेंट्रल बैंक जो सबका पापा है उसे बिलकुल अलग रखते हैं वो हैड है ठीक है ना नंबर दो क्लासिफिकेशन जब करते हैं एक होते हैं इंट्री नहीं करते हैं और प्रॉफिट गलिए काम करते हैं और सेहकारी बैंक बच्छे नो प्रॉफिट नौ flawless पहां करते हैं दूसरी जीज़ बात करूँ बच्छे जो आपके commercial bank होते हैं वो सरकारी हो सकते हैं, रास्टेकरत हो सकते हैं, आपके private sector के हो सकते हैं, foreigner हो सकते हैं, RR भी इसके अंदर आ सकते हैं और बच्छे जो आपके दूसरे number पे थे आपके जन्हें बोलते हैं सहकारी cooperative bank तो ये अलग- सरकार के होते हैं, जो बच्छे आपके special bank होते हैं जो सरकार control करती हैं, सरकार ने किसी विशेश sector के विकास के लिए इनकी स्थापना की है, जैसे कि नाबाड National Bank for Agriculture and Rural Development नाबाड की स्थापना 12 जुलाई 1982 में, नाबाड का मुख्याल मुंबई के अंदर और नाबाड को आप 72 में खोले गए, पहली बार ध्यान रखीगा, पहला बैंक प्रात्मा बैंक, सिक्किम और गुवा में कोई भी मतलब आपका छेत्रिय ग्रामीर बैंक नहीं है, ये भी बात ध्यान रखनी है, और इसकी ownership में 50% पैसा RRB की में सेंटर गवर्मेंट का होता है, और बच्छे आ एक जिम बैंक है, अभी कैई सारी चीज़ें और रह गई है, बैंकों का रास्टे एकरंट रह गया अभी, सरकारी छितर के कितने बैंक है, उनका हेड़कॉर्टर का है, ये रह गया है, तो थोड़ी सी चीज़ें बची हुई है, कल-कल की किलास और चलेगी, बैंकिंग से ज है, तो सरकार सिडवी के कान पकड़ती है, सिडवी आपके कॉमर्शियल बैंकों के और कॉमर्शियल बैंकों के द्वारा उसके बटबाता है, ठीक है ना भई, चलो, याद कैसे करें, अब या कैसे याद करना है, ये अभी समझ में नहीं आया, तीन बार तो मैंने रिवाइ बैंक हैं, फिर इसके बाद में, सिडवी, Small Industry Development Bank of India, भारती लगुद्योग विकास बैंक, कब स्थापना हुई 1990 में, हेड़कॉर्टर लखनव में, इसके बाद आपको ये बताया है, इसके बाद ये NHB, National Housing Bank, रास्टी आवास बैंक, इस्थापना नो, जुलाई 1988, हेड़कॉर्टर दिल्ली और अध्यक्ष सरद कुमार, तो आवास के लिए देख रेख, आवास की सबसे बड़ी संस्था है, अगर इससे थोड़ा बहुत अपना भी याद करने का प्रियास करना पड़ेगा है, तब ही होंगी चीजए आद अब मानलो कोई चीज ऐसी है, मानलो भया, मेरा घर है, मेरा कोई नया घर खरीदा पिता जी ने कहीं, और पिता जी ने कहीं, बहुत अब मैं बेटा, घर तो कभी गया नहीं हूँ पहले उसमें, पहली बार जाना है, तो मुझे थो बड़ी इसका मतलब अगर आपने यह चीज नहीं पढ़ी है और पहली बार पढ़ी है तो पहली बार में समझ में तो आ गई आपके अब आपको याद कैसे करना है घर में एक बार जाके अगर छोड़ दोगे तो माम लानी हुपायेगा पहली बार जाने में तो दिक्कत है जब तक इस कर दो अच्छा गुरू जी ने ऐसे नाबाड के बारें बताई तो इसका मतलब याद हो जाएगा बात के लिए तो ऐसे करके चीज़ों को याद करना है मेरे प्यारे बच्छे ठीक है बच्छो लव यू चेक केर बाइबाय आज की ग्लास यहीं तक रहेगी मिलेंगे मंडे एक बहतरीन सेशन के साथ साम 5 बजे पांच नी 7 बजे प्रक्टिस से ज़रूर जुड़ी गा बहतरीन प्रक्टिस सेशन कर रहा है आपके लिए और वहां मैं नहीं चीज़ों को आपको से कहता हूं लव यू टेक केर भाइबाय बहुत सारा प्यार आप सभी के लिए